So hey what's up guys welcome back to new episode of GTA San Andreas. तो कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो लास्ट एपिसोड में जैसे कि तुम लोगों को पता ही होगा हमने क्या क्या किया था। हमने लास्ट एपिसोड में मीटिंग किया था बिग माफिया से और हमने एक मेंशन भी बाई किया था और हमारा वो मैंने बिग माफिया से मीटिंग तो किया था पर उसने हमें धोखे से मारने का ट्राई किया पर वो अनसक्सेसफुल रहा क्योंकि मैं वहाँ से जल्दी जल्दी से भाग गया था तो वो नहीं मार पाया। तो आज मेरे को एक माफ, मेरे को गैंग मेंबर ने बुलाया है, कुछ काम है उसने बुलाया था मेरे को, तो मैं जा रहा हूँ उस, उसी से मिलने। मैं तुम्हें लोकेशन भी दिखा देता हूँ कहाँ पे उसने मिलने को मेरे को बुलाया है। जल्दी जल्दी से मैं तुम्हें लोकेशन दिखा देता हूँ। लोकेशन इसने मेरे को ऊपर ये एयरपोर्ट के साइड पे ऊपर ही बुलाया था, तो यही है लोकेशन। मैं जल्दी जल्दी से पहुँचता हूँ, उसने बुलाया था मेरे को उस जगह पे। तो जिसने भी लास्ट एपिसोड नहीं देखा है जल्दी जल्दी से देखो, मैं तुम्हें लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तुम first part, second part, third part ज़रूर से देखना और फोर्थ पार्ट भी देखना, ठीक है। तो लास्ट एपिसोड में तो बहुत ज़्यादा गलती सीन हो गया था, बिग माफिया ने धोखे से मारने का ट्राई किया था पर वो अनसक्सेसफुल रहा क्योंकि <clears throat> मैं जल्दी जल्दी से भाग गया था, ठीक है। तो जैसे कि आज मैंने बोला ये एक गैंग मेंबर ने मेरे को डील करने के लिए बुलाया है, तो देखते हैं वो क्या बोलेगा, फिर मैं तुम्हें बोलता हूँ उसने क्या बोला। तो जल्दी जल्दी से मैं उसके लोकेशन में पहुँचने ही वाला हूँ, जल्दी जल्दी से पहुँचता हूँ और मैं फिर मिलता हूँ तुम लोगों के। तो मेरे लोकेशन में तो पहुँच गया था और मैं जल्दी से गाड़ी को पार्क कर देता हूँ। और तुम्हें जैसे पता ही होगा बुगाटी चिरन भी हमें मेंशन से मिला था, तो मैं इससे बात करता हूँ। इसने बोल दिया तुम जा सकते हो, जल्दी से जाओ, आगे एक बंदा खड़ा है उससे बात कर लो। तो मैं जल्दी जल्दी से जाता हूँ उससे बात करने के लिए। तो ये क्या बोलता है मैं सुनता हूँ।
तो भाई एलेक्स सुन, आज मेरे को कहीं से पता लगा है कि प्रेसिडेंट हाउस में, व्हाइट हाउस में एक लैम्बोर्गिनी सियान आने वाला है। तो मैं तेरे को लोकेशन भी भेज दूंगा, तेरे को वहीं पे जाके रॉबरी करना।
जैसे कि आप लोगों ने इसकी बात सुनी ली होगा, इसने बोला है कि व्हाइट हाउस में एक लैम्बोर्गिनी सियान आने वाला है, तो मेरे को उसको चुराना है। तो मैं जल्दी जल्दी से जाता हूँ उस लोकेशन पे, व्हाइट हाउस पे, और हमें आज लैम्बोर्गिनी सियान भी मिल जाएगा। तो देखो कितना प्रोग्रेस हो रहा है हमारे सीरीज़ में। तो जैसे कि मैंने बोला था तुम लोगों को लास्ट एपिसोड में कि एलेक्स को एडामेंटियम देना है कि नहीं देना है, तो वो एपिसोड भी जल्दी आएगा, तुम देखना, ठीक है। उस एपिसोड में बहुत मज़ा आएगा तुम लोग को, एलेक्स को एडामेंटियम पावर मिल जाएगा, तो सोच सकते हो एक घुसे में काम तमाम। तो मैं जल्दी जल्दी से लोकेशन में पहुंच जाता हूँ, इसने जो भेजा था प्रेसिडेंट हाउस इसके ऊपर ही है। मैं जल्दी जल्दी से पहुँचता हूँ और फिर मिलता हूँ मैं तुम लोगों से।
तो मैं इधर लोकेशन में पहुँचने ही वाला होता हूँ President हाउस में, जल्दी जल्दी से पहुँच जाता हूँ मैं President हाउस में। जल्दी से ऊपर ही है और ये गाड़ी ठोक रहा है बहुत ही ज़्यादा, मेरे से कंट्रोल नहीं हो रहा क्योंकि पतला रास्ता है। और मैं पीछे के रास्ते से जाऊँगा क्योंकि आगे से तो बॉडीगार्ड होंगे बहुत ही ज़्यादा, तो सिक्योरिटी तो होगा ही, तो मैं दूसरे जगह से जाऊँगा। जल्दी जल्दी से पहुँच जाता हूँ मैं। लैम्बोर्गिनी सियान भी आगे ही होगा। ये आ गया है हमारा वाइट हाउस, जल्दी से पहुँचता हूँ वाइट हाउस पे। इधर रख देता हूँ हमारा गाड़ी को, इधर ही पार्क कर देते हैं, बाद में ले जाएंगे, अभी तो नहीं ले जा पाएंगे क्योंकि लैम्बोर्गिनी सियान लेके जाना है ना। तो मैं तुम लोगों को जल्दी जल्दी से दिखा देता हूँ कितने गार्ड है इधर। कैमरा निकाल के जल्दी जल्दी से मैं कैमरा निकाल लेता हूँ और फिर मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ कितने गार्ड है इधर। तो मेरे को जैसे दिख रहा है आगे एक गार्ड तो मेरे को ऐसे ही दिख रहा है, यहाँ से जल्दी से जूम करके दिख-, देखते हैं कितने गार्ड है। तो इधर मेरे को दिख गए हैं दो गार्ड है, इधर दो गार्ड है। और पीछे कितने गार्ड है वो भी देखते हैं। पीछे एक गार्ड है और दो गार्ड है, दो, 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 दो गार्ड है, दो, दो गार्ड है मैंने देख लिया है पीछे से, तो इनको ध्यान नहीं पड़ेगा क्योंकि इनका मुंह आगे है, तो ऐसा तो प्रॉब्लम तो नहीं आएगा हमें। तो मैं जल्दी जल्दी से आगे जाता हूँ, तो मैं आगे पहुँचने ही वाला होता हूँ। आगे आगे जाते हैं। लैम्बोर्गिनी सियान अभी तक तो मेरे को नहीं दिखा क्योंकि ड्रॉ डिस्टेंस की वजह से होगा। तो अभी मेरे को दिख गया है लैम्बोर्गिनी सियान भी, और मैंने थोड़ा सा ग्राफिक इम्प्रूव कर दिया हूँ। तो जल्दी से मैं एक स्नाइपर निकाल लेता हूँ, इन दोनों को पूरा दूर से ही खोपड़ी उड़ा दूंगा इन लोगों का, तो इन पता भी नहीं चलेगा इनको कहाँ से लग गया है। तो जैसे कि इन लोगों को मारूंगा तो भी, क्योंकि वाइट हाउस से President का कार है ना, इसलिए तो हमें पुलिस तो ज़रूरी लगेगा, तो हमें उसको भी छुटाना पड़ेगा, पुलिस तो लगेगा ही लगेगा। छुप के जाता हूँ मैं जल्दी से, एक बंदे के तो उड़ा ही दूंगा, रुको पहले जल्दी जल्दी से वो आगे ब्रांच में जाके मैं छुप जाता हूँ और इसको पहले को टकले को उड़ा दूंगा, पहले ही जल्दी से उड़ा दूंगा इसको मैं। हम्म, निकल टकले, और तू भी निकल टकले। हाँ अब जल्दी से गाड़ी में बैठ जाता हूँ मैं, किसी को पता तो नहीं लगा है अभी तक। जल्दी जल्दी से गाड़ी में बैठ जाता हूँ। इधर से देखता हूँ रास्ता है कि नहीं जाने का, इधर से तो नहीं है, और इधर से भी ट्राई करता हूँ, इधर से भी नहीं है रास्ता जाने का, तो मेरे को लगता है आगे से ही जाना पड़ेगा, तो आगे से ही चले जाते हैं। जल्दी जल्दी से गाड़ी भगाते हैं हमारा, आगे से जाते हैं। ये आगे वाले को गार्ड को तो फ़र्क नहीं पड़ेगा उतना, क्योंकि ये लोग आगे देख रहे हैं। मैं आगे से गाड़ी को लेके भाग जाता हूँ। आगे एक गाड़ी, इसको अभी तक पता नहीं लगा, तो मैं जल्दी से गाड़ी फुल स्पीड में भगा लेता हूँ और भगा लिया हूँ, इनको पता तो नहीं चला अभी तक। तो जल्दी जल्दी से भाग जाता हूँ, पुलिस भी लगेगा हमारे ऊपर, अब कितने स्टार लगेंगे पता नहीं। जल्दी जल्दी से गाड़ी लेके निकल जाते हैं हम लोग। अब पुलिस तो लगने ही वाला होगा मेरे को जितना लगता है, और पुलिस लग गया, छः स्टार का पुलिस लग गया। गाड़ी चुराने से छः स्टार का पुलिस, भाई साहब छः छः स्टार का पुलिस लगा के भाई क्या मेरे को सीधा ऊपर पहुंचाना है क्या ऐसे ही। तो मैं जल्दी जल्दी से पुलिस स्केप कर लेता हूँ, फिर मैं मिलता हूँ तुम लोगों से, क्योंकि इतना टाइम लग जाएगा तुम लोगों को देखने में भी बोर होगा, मेरे को दिखाने में भी बोर लगेगा। तो मैं इस पार्ट को कट कर देता हूँ, फिर मैं मिलता हूँ तुम लोगों को पुलिस हटा के, ठीक है। तो इधर हमारा पुलिस तो हट गया था, मैंने बहुत टाइम लगा, मेरे को बीस मिनट तो लग गया, क्योंकि छः स्टार का पुलिस था, वैसे तो नहीं हटेगा ना छः स्टार तो। तो मैंने जैसे तैसे करके पुलिस हटा लिया। आप देख सकते हो यही है हमारा लैम्बोर्गिनी सियान, कैसा लग रहा है बताना ज़रूर मेरे को कमेंट में, ज़रूर से कमेंट करना है, ठीक है। कैसा लग रहा है लैम्बोर्गिनी सियान तुम लोगों को कैसा लगा कमेंट में बताना ज़रूर, ठीक है, भूलना मत मेरे को बताना। तो अभी हम जा रहे हैं एक शोरूम बाई करने, मैंने तुम्हें सरप्राइज़ नहीं बोला था, पर आज ही हम एक शोरूम बाई करेंगे, करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं तुम्हें लोकेशन दिखा देता हूँ, वो लोकेशन कहाँ है शोरूम का। तो शोरूम का लोकेशन तो इधर वो दूर की साइड है, वो पानी की साइड में तरफ। तो मैं शोरूम भी दिखा दूंगा तुम लोगों को कैसा है, बहुत अच्छा लगने वाला है तुम लोगों को शोरूम। तो मैं जल्दी जल्दी से पहुंच जाता हूं लोकेशन में, लोकेशन भी मैंने तुम्हें दिखा दिया हूं। जल्दी जल्दी से मैं ये पार्ट कट कर देता हूं और मैं फिर मिलता हूं तुम लोगों को लोकेशन में पहुंच के, ठीक है। तो हम बस पहुंचने वाले हैं हमारे शोरूम के तरफ। जल्दी जल्दी से भगा लेता हूँ गाड़ी, आ गई है हमारा शोरूम। ये देखो आ चुका है हमारा शोरूम। आगे जाके पार्क कर देता हूँ हमारा लैम्बोर्गिनी सियान, और आ गई दो दो गाड़ी है। जल्दी से पार्क कर देता हूँ लैम्बोर्गिनी सियान और आगे निकल जाता हूँ। तो मैं अंदर जाता हूँ, बात करता हूँ ये नीचे वाले लड़की से, मैं पूछता हूँ इससे मैनेजर किधर है तुम लोगों का, नहीं मैनेजर नहीं ऑनर। तो मैंने, मेरे को इसने बता दिया है ऑनर ऊपर ही बैठा है। मैं उससे बात करता हूँ जल्दी से ऊपर जाके, फिर मैं तुम्हें बताता हूँ उसने प्राइस कितना बोला है शोरूम का। तो मेरे इससे बात हो चुकी है, इसने बोला है ऊपर है हमारा ऑनर, जल्दी से ऊपर जाते हैं। और ये रहा ऑनर, बैठा है सोफे में। तो मैं इससे बात करता हूँ जल्दी जल्दी से और इसके बाद सुनता हूँ मैं ये क्या बोलने वाला है। तो मैं इससे बात करने लग जाता हूँ शोरूम का प्राइस कितना है। तो मैं इससे जल्दी जल्दी से बात करता हूँ कितना प्राइस बोलता है, फिर मैं तुमको बोलता हूँ।
तो भाई देखो इस शोरूम का प्राइस है फाइव मिलियन डॉलर्स, क्योंकि तुम्हें पता ही होगा इसमें बहुत सारा लग्जरियस कार भी और ये तीन माले का है, तो तुम्हें पाँच मिलियन तो पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है नॉर्मली। तो तुम्हें खरीदना है तो बोलो, नहीं नहीं तो तुम जा सकते हो शोरूम से।
तो भाई ये शोरूम का प्राइस तो पाँच मिलियन बोल रहा है, तो मैंने भी बोल दिया ठीक है ले लेंगे, क्योंकि शोरूम अच्छा है, मेरे पास पैसे भी था। मेरे पास, मेरे को डग्गन ने दिया था, तुम्हें मैं बता देता हूँ कितना दिया था उसने। मेरे को दिया था उसने पंद्रह मिलियन, रॉबरी से हमें मिला था पचास मिलियन, उसने मेरे को पंद्रह मिलियन दे दिया था। तो मैंने बोल दिया हाँ ठीक है, और मैंने इसको पेमेंट भी कर दिया हूँ ऑनलाइन पेमेंट। तो मैंने इसको एक ऑफ़र दिया, तू क्या मैनेजर बनेगा हमारे शोरूम का? तो इसने बोला, सोचा इसने और बोला हाँ बन जाऊँगा मैनेजर, पर मेरे को सैलरी ज़्यादा चाहिए। तो मैंने भी बोल दिया हाँ ठीक है सैलरी ले लेना, पर अच्छे से काम करना। मैं तुम्हें दिखा देता हूँ शोरूम कैसा दिखता है हमारा आगे से। ये देखो ऊपर लिखा है ऑटोस मोटर। तो शोरूम तो ठीक ठाक है, तुम लोगों को कैसा लगा बताना ज़रूर कमेंट में। तो हाँ बस आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ तुम्हें अगले एपिसोड में, तब तक के लिए देखते रहना। और नेक्स्ट एपिसोड में हमारा लेस्टर नमूना भी आ रहा है, ठीक है, लेस्टर नमूना आ रहा है और हमारा फिर एक बिग माफिया से पंगा होने वाला है, तो देखना ज़रूर नेक्स्ट एपिसोड बहुत मज़ेदार होने वाला है।
कैसे हो ड्राइवर मालिक? मैं आपका चेला बिग माफिया, आप मेरे को भूले तो नहीं मालिक? मेरे को एक मदद चाहिए, मेरा एक दुश्मन है एलेक्स, उसको मेरे को मारने के लिए हेल्प करिए मालिक, प्लीज़ मालिक, प्लीज़ मेरे को हेल्प करिए उसको मारने में मालिक।